Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Class eleventh physics की क्लास चल रही है हमारी और इसमें हम system of particle and rotational motion का टॉपिक आपके सामने लेकर के चल रहे हैं। आज की क्लास में, आज की क्लास के पहले इसकी क्लास के पहले इसके पहले की क्लास की बात की जाए, जिसमें हमने आपको इम्पोर्टेंट डेरिवेशन कराए थे regarding centre of mass of an particle system, two particle system, ठीक है ना। तो अब पहला क्वेश्चन 6.1 आपकी एनसीईआरटी का। श्योर, पहला क्वेश्चन पढ़िए, give the location.
Sir आपकी स्क्रीन नहीं दिख रही। हाँ सर। एक सेकंड।
Yes, first question देखिए, क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ, give the location of the centre of mass of a sphere. Sphere का सेंटर ऑफ मास देना है, सिलेंडर का देना है, रिंग का देना है एंड क्यूब, क्यूब का देना है।
अभी भी नहीं दिख रही सर।
Each of uniform mass density. Uniform mass density का मतलब क्या है बेटा? कि मतलब जो भी आपकी चीजें बनी हुई हैं बिल्कुल उनका मास हर जगह पर सेम सेम यूज हुआ है, मतलब उनके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल के मास एक जैसे हैं।
यूनिफॉर्म।
क्लियर बेटा?
हाँ सर। हाँ सर।
जैसे ऐसा है कि अगर कोई बॉल आयरन की बनी हुई है तो वो आयरन की ही बनी हुई है, ऐसा नहीं कि एक तरफ आयरन की बना दी और एक तरफ आपने गोल्ड की बना दी। बेटा पता है अगर आपको एक तरफ की आयरन की बॉल बन जाए और एक तरफ की गोल्ड की बॉल बन जाए तो क्या हाल होगा वो बॉल का? बेटा इधर की जो बॉल होगी ना बहुत हैवी हो जाएगी, राइट साइड वाली बॉल, ये गोल्ड वाले एरिया, क्योंकि गोल्ड की डेंसिटी आयरन से कहीं ज़्यादा होती है, ठीक है।
सर सर अभी भी स्क्रीन नहीं दिख रही सर। हाँ सर।
और ये वाला जो पार्ट है बेटा ये हल्का हो जाएगा काफ़ी, मतलब ये जो पार्ट है ब्लू वाला ये बहुत लाइट वेट हो जाएगा और ये वाला पार्ट बहुत वेट हो जाएगा।
सर
तो अगर आप इसको लुढ़का दोगे तो ये वाला पार्ट डोल करके नीचे आ जाएगा गोल्ड वाला, क्योंकि गोल्ड हैवी रहेगा। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
हाँ, तो ये इक्वल डेंसिटी नहीं है। अब मुझे ये बताओ बेटा, इस वाली बॉल में इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा, गोल्ड की तरफ कि, अ, ऊपर की तरफ, ब्लू वाले की तरफ?
सर स्क्रीन नहीं दिख रही है सर।
क्या कह रहे हैं बेटा?
स्क्रीन नहीं दिख रही है सर।
वेट, तो मैं यही कह रहा था कि बताइए इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे लाई करेगा, गोल्ड की तरफ कि, अ, आयरन की तरफ?
इसका
ऊपर ब्लू वाला पार्ट जो है आयरन को शो कर रहा है,
हम्म हम्म इसमें क्या है सर?
बताइए इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पे लाई करेगा, गोल्ड साइड में या आयरन साइड में?
गोल्ड सर आयरन साइड में।
आयरन साइड में क्यों लाई करेगा? हैवियर मास किस तरफ है बेटा? गोल्ड का है, गोल्ड की डेंसिटी ज़्यादा है, तो सेंटर ऑफ मास इसका बिल्कुल सेंटर पे नहीं होगा, कहाँ पे होगा?
अच्छा अच्छा हाँ गोल्ड का तो गोल्ड की साइड।
गोल्ड की तरफ आ जाएगा।
हम्म गोल्ड साइड।
क्लियर?
हाँ सर, हाँ हाँ।
हम्म, तो यही मैं कह रहा था कि तो इस सिलेंडर को, ये जो आपका सिलेंडर नहीं सॉरी स्फीयर है, इसको आप क्या बोलोगे, यूनिफॉर्म मास डेंसिटी या नॉन यूनिफॉर्म मास डेंसिटी?
हाँ सर।
ये है नॉन यूनिफॉर्म का, क्योंकि इसका मास हर जगह सेम नहीं है।
नॉन यूनिफॉर्म
क्लियर?
मास हर, हर नहीं है नहीं भाई। हाँ
और जब नॉन यूनिफॉर्म मास डेंसिटी होती है तो जो इसका सेंटर ऑफ मास होता है वो ज्योमेट्रिकल सेंटर पे नहीं होता। क्लियर?
नहीं होता। हाँ सर।
Any problem?
No sir.
हाँ, तो नॉन यूनिफॉर्म मास डेंसिटी में जो सेंटर ऑफ मास होगा वो ज्योमेट्रिकल सेंटर पे नहीं होगा। फिलहाल यहाँ पर तो यूनिफॉर्म मास डेंसिटी का केसेस दिया गया है। आगे क्वेश्चन पूछा गया है, does the centre of mass of a body necessarily inside the body? क्या जरूरी है कि सेंटर ऑफ मास किसी बॉडी का बॉडी के अंदर ही लाई करे? बताइए, यस कि नो?
नहीं सर, एक्सटर्नल हो सकता।
नहीं, बिल्कुल जरूरी नहीं है। कोई एग्जांपल दे सकते हैं आप इसके लिए?
एग्जाम्पल में
रिंग देखी आपने?
कुछ हॉलो ले लो सर, जो भी है।
रिंग रिंग रिंग।
हाँ सर।
तो जो रिंग होती है बेटा, रिंग का मास जो होता है इसके सरकमफेरेंस पे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है।
हाँ हाँ सर।
क्लियर?
हम्म हम्म हम्म। यस सर।
मगर इसका जो सेंटर ऑफ मास होता है बेटा वो इसके सेंटर पे होता है। सेंटर में इसके एयर होती है, हवा होती है। क्लियर?
हाँ सर।
मतलब बॉडी के इनसाइड नहीं है, बॉडी के बाहर है। ओके,
यस सर।
तो कोई जरूरी नहीं है कि सेंटर ऑफ मास जो है वो बॉडी पर लाई करेगा, बॉडी के बाहर भी हो सकता है। क्लियर कि not clear?
हाँ सर।
पढ़िए इसको, the centre of mass.
The center of mass is a point where the mass of a body is supposed to be concentrated. For the given ge- geometric shapes having a uniform mass density, the CM lies at their respective geometric centers.
हाँ, most of the cases में, मोस्ट ऑफ द केसेस क्या, सारे केसेस जिनमें यूनिफॉर्म मास डेंसिटी है, मतलब जिनके मास डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल इक्वल है डेंसिटी वाइज, तो उनका जो सेंटर ऑफ मास होगा वो कहाँ पे लाई करेगा?
The center of mass of a body distribution equal equal है। हम्म
ज्योमेट्रिक सेंटर पे।
सेंटर पे।
Yes, geometric centre.
hmm Yes sir.
Okay, but यदि मास डेंसिटी सेम नहीं है तो सेंटर पे लाई नहीं करेगा।
बट
और इसके बाद एक और चीज जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि क्या inside the body centre of mass lie करेगा, कोई जरूरी है?
नहीं करेगा।
नो। पढ़िए इस लाइन को, the centre of mass.
No. हाँ sir. The center of mass of a body need not necessarily lie with, within it. For example, the CM of body such as the ring, a hollow sphere, etc., lies outside the body.
Exactly, the centre of mass, CM mean centre of mass of body such as ring. तो रिंग का सेंटर ऑफ मास कहाँ पे लाई कर रहा है? देखिए इस बॉडी के बाहर हवा में। एक आपके पास खोखली फुटबॉल है, हॉलो स्फीयर। फुटबॉल को क्या बोलते हैं बेटा? Hollow sphere. तो इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर ये भी हवा में हुआ करता है।
Hollow, hollow sphere.
ओके, मतलब बॉडी के आउटसाइड लाई करेगा।
Yes.
डन बेटा,
हाँ सर।
क्लियर?
Yes sir.
कि ओके चलिए next question 6.2 very important and easy question. चलिए लगाइए इसको जल्दी से बच्चों, इसका मुझे आंसर बताइए करके। एक चीज मैं आपको बता दूँगा और मैं बताऊँ इससे पहले क्वेश्चन नहीं बता दिया है। One angstrom equal to ten की पावर माइनस टेन मीटर, क्योंकि क्वेश्चन सभी हमको S I unit में करना है।
टेन की power minus ten
So one angstrom equals to ten to the power minus ten metre, ये गिवन है बेटा। चलिए सॉल्व कीजिए।
minus ten metre.
देखिए बच्चों question number two six point two आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है in H C L molecule the separation between the nuclei of two atom is about 1.27 angstrom, where 1 angstrom equal to 10 की पावर माइनस टेन मीटर। मतलब कि HCl मॉलिक्यूल के दो न्यूक्लियस के बीच की दूरी, तो एक हाइड्रोजन न्यूक्लियस है और एक क्लोरीन न्यूक्लियस है, इनके बीच की डिस्टेंस आपको दी गई 1.27 angstrom. Find the approximate location of centre of mass of the molecule. आपको कह रहा है कि सेंटर ऑफ मास मॉलिक्यूल की एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड करिए। Given that chlorine atom is about 30.5.5 times of massive as hydrogen atom, ठीक है ना, कि जो आपका क्लोरीन एटम है वो 35.5 टाइम्स है, तो यदि आप इसका मास m मान रहे हैं so this will be equals to 35.5 m। Okay, nearly all the masses of an atom concentrated in its nucleus. हाँ, और पूरे मास को न्यूक्लियस पे हमको कंसंट्रेट मिलना है। चलिए निकालते हैं सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होगा। यहाँ पर इन सोल्यूशन में जिस क्वेश्चन जिस मेथड से किया बेटा, इसको हम लोग बोलते हैं मोमेंट थ्योरम। ये थ्योरम मैंने आपको अभी पढ़ाई नहीं है, तो इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं करेंगे आप। अभी हम लोग जो ओल्ड मेथड पढ़ के आए हैं वैसे करेंगे। तो हमारा आपको तरीका याद होगा क्या होता था, आर इक्वल्स टू, या कार्टेशियन फॉर्म में बात की जाए तो केवल एक्स कोऑर्डिनेट की बात करेंगे तो x centre of mass equals to M one X one plus M two X two upon M one plus M two,
M X M हाँ sir one X one.
ये फॉर्मूला हम लगाएँगे। तो हम क्या करते हैं बेटा कि हम एक मास एम ले लेते हैं जिसको हम ओरिजिन पर मान लेते हैं, दूसरा मास अपने पास 35.5 एम है और इसकी डिस्टेंस कितनी है 1.27 एंगस्ट्रॉम। तो फॉर्मूला लगा दूँगा मैं M one X one M two X two upon M one plus M two. तो फर्स्ट मास हमारा एम है जिसकी पोजीशन एक्स वन कितनी है जीरो, क्योंकि उसको हमने ओरिजिन पे मान लिया। दूसरा मास 35.5 एम है Into X two, total distance कितनी यहाँ पे रखी हुई है 1.27 एंगस्ट्रॉम, तो 1.27 इंटू टेन की power minus ten divide by total mass M plus thirty five point five M.
Yes sir.
देखिए यहाँ पे सॉल्व करने पर हमारा आंसर आ चुका है 1.23 एंगस्ट्रॉम। तो यही आंसर हमारा बिल्कुल सही है कि जो हमारा सेंटर ऑफ मास होगा वो नियर अबाउट 1.23 एंगस्ट्रॉम यहाँ तक पे होगा, लगभग पाया जाएगा।
क्योंकि क्वेश्चन में जो सेंटर ऑफ मास निकाला गया है वो क्लोरीन एटम से निकाला गया है, क्लोरीन न्यूक्लियस से। तो मैंने आपकी संतुष्टि के लिए मैंने भी क्लोरीन से निकाल दिया। तो हमारी जो टोटल डिस्टेंस है कितनी है 1.27 और हमारा सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस कितनी आई है x इक्वल टू जीरो से 1.23, मतलब यहाँ की डिस्टेंस 1.23 एंगस्ट्राम आई है। क्लोरीन से कितनी हो जाएगी, माइनस कर दीजिए, ओके। तो 1.23 से 127 से 1.23 माइनस कर देंगे तो near about 0.04 एंगस्ट्राम, ठीक ना।
माइनस कर देंगे। हाँ सर। one point two three minus कर देंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर।
मैंने डेसिमल को इग्नोर किया है, अगर आप कैलकुलेशन में डेसिमल बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट ले लेंगे तो आपका बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा।
हाँ सर। समझ गया सर। हाँ सर।
चलिए देख लीजिए, जैसे 1.23 है ना, और हमको इसको किससे माइनस करना है 1.27 से, तो मैं देखिए मैं इससे 1.27 माइनस करता हूँ, आपका आंसर बिल्कुल वही आएगा 0.03479। ओके, तो कहाँ गया भाई साहब, यस 0.037 एंगस्ट्राम, मतलब एंगस्ट्राम में बदलोगे तो लगभग लगभग इतना ही आ जाएगा। तो इतना आपको प्योरिटी से लाने की कोई बात नहीं है, ठीक है ना, आप ऐसे ही कर सकते हो।
यस।
बोलिए क्लियर बेटा?
हाँ सर।
चलिए डन, नोट कर लीजिए इसको, बन जाएगा। चलिए देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन एग्जांपल टू दिया गया है। Three masses three four and five kilogram are located the corner of an equilateral triangle of side one metre. मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब all sides are equal, each one metre one metre one metre. तो तीन मास है हमारे पास में, three four five kilogram, okay. और ये कहाँ पे हैं?
यस।
ट्रायंगल में रखे गए हैं, मतलब टू डी शेप है। तो टू डी शेप है मतलब हर कोऑर्डिनेट के दो पोजीशन होंगे, एक एक्स के और एक वाई के। तो हमारे सेंटर ऑफ मास के भी दो पोजीशन बनेंगे, एक एक्स बनेगा और एक वाई बनेगा। बोलो क्लियर बेटा?
वाई बनेगा। यस।
अब चलिए, तो एम वन के coordinate O zero comma zero, दूसरा कहाँ पे रखा है बेटा? वन मीटर डिस्टेंस पे रखा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा? वन कॉमा जीरो। और इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो आपको पता है कि एक बिल्कुल सेंटर पे रखा होगा, तो ये हाइट आपके पास, ये वाला डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? 0.5, क्योंकि वन का हाफ। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
और पाइथागोरस थ्योरम से इसको वन ले लीजिए और ये 0.5 मीन्स वन अपॉइंट टू ले लीजिए और पाइथागोरस थ्योरम से सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा बेटा रूट थ्री बाई टू, मतलब ये वाला कोऑर्डिनेट कितना जनरेट हो गया? रूट थ्री बाई टू। बताइए बेटा ये क्लियर हुआ आपको कि नहीं हुआ?
हाँ सर।
तो अब आपके पास एम वन भी है, एम टू भी है, एम थ्री भी है और X one, X two, X three and Y one, Y two, Y three सब कुछ है आपके पास। कहिए श्योर क्या दिक्कत है यहाँ पे आपको?
सर बस हाँ सब कुछ है sir.
Root three by two कैसे आ गया, समझ में आ गया कि नहीं आया?
वो नहीं है बस H रूट थ्री बाई टू हाँ सर।
हाँ, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम लगा दी है, है ना।
पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया हाँ सर।
ये यहाँ पे वन है और ये कितना है, वन बाई टू, तो हाइट हम निकाल सकते हैं बड़े ईजिली, ये सुनो।
समझ गए सर। यस सर बिल्कुल हाँ सर। हाँ सर।
ओके, और एक तरीका और है हाइट निकालने का, एक्चुअली ये वन है और ये सिक्सटी डिग्री है, तो आपको पता है कि वन के दो फैक्टर बनते हैं, एक नीचे वाला निकलता है वन कॉस सिक्सटी और ऊपर वाला निकलता है वन साइन सिक्सटी, तो one sine sixty equal to one into root three by two, तो directly root three by two वैसे भी आ जाएगा, मतलब ये जो हाइट है root Three by two आ गई।
सिक्सटी डिग्री है। एक नीचे वाला है cos one cos sixty one sine sixty one into root three by two. Yes sir.
ओके,
हाँ सर हाँ सर।
चलिए अब इसके बाद x के coordinate m one x one m two x two m three x three, तो एम वन कितना है थ्री, बट पोजीशन कितनी है, खुद ही सेंटर पे बैठा है तो जीरो प्लस फोर, ये वाला देखिए कोऑर्डिनेट फोर, चार के जी बैठा हुआ है यहाँ पे, बट इसकी डिस्टेंस x में कितनी है, वन है, M two x to.
थ्री जीरो चार है और उसका एक मीटर है। हाँ सर। one
फिर एम थ्री कितना है बेटा अपने पास में, कितने किलोग्राम है यहाँ पे, एम थ्री थर्ड अपने पास फाइव किलोग्राम,
एम थ्री है एम थ्री कितने हाँ फाइव है।
फाइव के जी कितनी डिस्टेंस पे बैठा है बेटा एक्स पे, zero point five या वन बाई टू।
Zero point five.
तो बेटा इसको सॉल्व कर देंगे, ये एक्स का कोऑर्डिनेट आ गया।
Yes sir.
और इसी तरीके से y coordinate equal to m one y one plus m two y two plus m three y three. Clear?
Two point five हाँ सर।
चलिए ये क्वेश्चन बनाना बहुत ज़रूरी है, जल्दी से इसको कॉपी में बनाइए सभी बच्चे। देखिए स्टूडेंट, अब ये क्वेश्चन होने के बाद हम बीच में थोड़ी सिलेबस की बात करते हैं, जो हमारे सिलेबस में क्या-क्या पॉइंट है। तो अभी तक हमने क्या-क्या कवर कर लिया, centre of mass of a two particle system का हमने वेक्टर एनालिसिस कर लिया, कार्टेशियन एनालिसिस कर लिया, two particle system, momentum conservation and centre of mass. तो कल मैंने आपको दिखाया था कि एक बल्क बॉडी जो होती है उसका मोमेंटम कंजर्व रहता है, याद है बेटा, जिसको आपने देखा था P total equals to P one plus P two plus P three up to up to N particle system का मोमेंटम कंजर्व रहता है।
हाँ sir. P one plus P two plus P three P P
Clear? And centre of mass motion, centre of mass motion में मैंने आपको बताया था कि V centre of mass equals to होता है M one V one plus M two V two upon M one plus M two, याद आ गया,
yes sir yes sir. Yes sir.
M one plus M two centre of mass.
M two
R centre of mass तो आपको बता ही दिया गया था। फिर मैंने बताया था acceleration of centre of mass बिल्कुल जो होता है वो इंडिविजुअल पार्टिकल का अलग-अलग का सम लेकर के निकाला जाता है, M two A two upon M one plus M two. Clear है बेटा?
yes sir.
Then centre of mass of a rigid body, ये मैंने आपको बताया कि centre of mass of a rigid body क्या होता है। तो रिजिड बॉडी का सेंटर ऑफ मास निकालने का तरीका जो M one R one M two R two M three R T sigma M I X I upon sigma M X bar equals to sigma M I X I upon capital M. याद आ गया, ऐसा कुछ किया था हमने?
Yes sir. Yes sir. हाँ।
और मैंने एक इंटीग्रेशन भी बताया था कि यदि आपको वेरिएबल मास डिस्ट्रीब्यूशन है तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको इंटीग्रेशन टाइप का फॉर्मूला जो हुआ करता है, ये जो हमने लिखा था एट स्टार्ट, ये दिखाता हूँ मैं आपको, ये formula for continuous mass distribution, इसको भी नोट कर लें आप। R centre of mass equals to one by M R D M, ये किसके लिए है? ये कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए है। देखिए एक होता है डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब एक मास यहाँ पे है और एक मास यहाँ पे है, अलग-अलग मास कुछ दूरी पर बैठे हुए हैं। बट यदि मैं आपके पास एक ऐसी कुछ रॉड दे दूं, ये देखिए ये एक आपके पास एक रॉड है, अब इसका मास जो है लगातार फैला हुआ है और रेडियस बढ़ने के साथ-साथ मास भी बढ़ रहा है या बदल रहा है। तो बेटा ये जो डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है उस समय ये कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है। उस स्थिति में आपका बेटा ये फॉर्मूला लगेगा। और इंडिविजुअली जी एक्स वाई जेड निकालना चाहते हैं तो एक्स सेंटर ऑफ मास होगा one by M X D M, Y centre of mass one by M Y D M और Z centre of mass one by M Z D M. Clear बेटा?
Yes.
ओके, चलिए ये हो गया। अभी इसका हम यूज़ देखेंगे तो हम बताएंगे आपको अच्छे से, तब क्लियर हो जाएगा कि ये कैसे यूज़ होता है। देन अब हमारा टॉपिक आने वाला है centre of mass of a uniform rod, ये है। अब हमारा टॉपिक आने वाला है centre of mass of a uniform rod, कि किसी यूनिफॉर्म रॉड का सेंटर ऑफ मास कहाँ होता है और इसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है ना। तो Centre of mass of uniform rod पे जाने के पहले मैं आपको जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो लिखाना चाहता हूँ।
Yes.
ये चीज़ लिख ली, पॉइंट नंबर फोर, अपनी कॉपी में लिखे सभी लोग point number four. For continuous Mass distribution, ठीक है ना, ये पॉइंट जो मैंने हाईलाइट किया है इसको नोट करेंगे।
Yes. Yes.
For a continuous mass distribution R centre of mass equals to one by M R D M, ठीक है,
Yes.
One by M R D M. तो क्या बन जाएगा, आर सेंटर ऑफ मास की position equals to integration R D M whole divided by capital M, और इसी से डीएम क्या है बेटा? आर डिस्टेंस पर बैठा हुआ है स्मॉल मास, तो उसको इंटीग्रेट कर देंगे तो पूरी ज्योमेट्री के लिए टोटल मास कैलकुलेट हो जाएगा डिस्टेंस के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे हम एम का डिवाइड कर देंगे। तो x centre of mass, y centre of mass और जेड सेंटर ऑफ मास की वैल्यू लिख लें।
Yes.
क्लियर बेटा?
Yes sir.
ओके। अब इसके बाद एक थ्योरम आती है जो बहुत काम की है, जिसका नाम है मोमेंट थ्योरम। लिखिए मोमेंट थ्योरम। सिक्स पॉइंट तो हमने पहले ही कर रखा है, अब हम मोमेंट थ्योरम पढ़ने वाले हैं। तो मोमेंट थ्योरम क्या होती है, ये आपके पास मोमेंट थ्योरम डिस्कस की जा रही है। The algebraic sum of the moment of masses of various particle of a system about its centre of mass is zero. Yes,
Yes.
ठीक है।
हाँ sir.
मतलब क्या कह सकता हूँ मैं, net moment equal to zero, net moment equal to zero ये होता है, इसको बोलते हैं हम मोमेंट थ्योरम। कैसे समझिए इस चीज को। अब मोमेंट का फॉर्मूला सब सबसे पहले लिख लें। तो व्हाट इज मोमेंट, है ना, moment of a force, moment of a force. ये देख लीजिए, मान लीजिए यदि कोई ये पॉइंट है और ये एक्स डिस्टेंस पर आप यहाँ पे कोई फोर्स लगा रहे हैं, तो इस फोर्स का जो मोमेंट जनरेट होगा बेटा वो होगा, लिखिए moment equal to F into X. तो ये फोर्स इसको इस तरीके से घुमाने की कोशिश करेगा, तो इसका मोमेंट क्या है, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, ठीक है।
Yes sir. हाँ सर।
तो मोमेंट का फॉर्मूला नोट कर लें, force into X, force into X, clear.
Yes sir.
हम्म, अब यहाँ पे सीखने की बात क्या है, देखिए यहाँ पे सीखने की बात यह है, अब ये थ्योरम क्या कहती है, the algebraic sum of all the moment of a masses of various particle of a system about its centre of mass is zero. देख लो बेटा, यदि मान लो दो पार्टिकल सिस्टम है आपके पास में, वैसे तो कितने भी पार्टिकल सिस्टम हो सकते हैं, ये एक एम वन है और ये एक एम टू है, और ये पोजीशन है इसकी एक्स सेंटर ऑफ मास, यहाँ से इसकी डिस्टेंस है एम वन एक्स वन और यहाँ से इसकी डिस्टेंस है M two X two. Clear है बेटा?
Two.
यस सर
तो m1 बेटा देखो, अगर m1 का मोमेंट, m1 का वेट नीचे रहेगा तो m1 का मोमेंट कहाँ जनरेट होगा बेटा?
हाँ सर
नीचे।
नीचे की तरफ।
तो ऑटोमेटिकली m2 का मोमेंट कहाँ जनरेट होगा बेटा? यदि कनेक्टेड है तो ऊपर की तरफ।
ऊपर ऊपर ऊपर।
क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
तो m1 का मोमेंट कितना होगा? तो रूल क्या कहता है? Net moment equal to zero means m1 x1। अब ये कैसा है बेटा? आपके पास में एंटी क्लॉकवाइज जनरेट करेगा,
हाँ सर। माइनस वन।
ठीक है ना? यस। तो ये जो है आपके पास में इस तरीके से जनरेट करेगा m1 x1 और plus m2 x2 equal to कितना?
अच्छा।
जीरो। क्यों?
ज़ीरो।
क्योंकि सेंटर ऑफ मास के अबाउट आप निकाल रहे हैं, तो याद रखिएगा सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो नेट मोमेंट होता है इज ऑलवेज जीरो। ठीक है,
हाँ सर।
एक गलती हो गई मुझसे यहाँ से, क्या गलती हो गई भाई साहब?
क्या?
ये एरो नीचे आना था, तो इसका मास बेटा नीचे है, ये मोमेंट जनरेट करेगा, एंटी क्लॉकवाइज है, और ये भी कहाँ नीचे इसका वेट लगेगा, बट ये जो जाएगा एरो ये क्लॉकवाइज मोमेंट होगा, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा?
ओ
माइनस। क्लियर?
हाँ सर।
क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को आप प्लस लेते हो और क्लॉकवाइज को क्या लोगे?
हो गया।
माइनस। क्लियर?
माइनस माइनस हाँ सर।
हाँ, तो इसको लिख सकते हो m one x one equal to m two x two. अब थ्योरी और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी, मतलब clockwise moment equal to anti clockwise moment. Yes, जितना क्लॉकवाइज मोमेंट होगा उतना ही एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट होगा। क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ सर।
नहीं हुआ क्लियर?
हो गया sir.
Hmm, clockwise moment equal to anti clockwise moment और net moment equal to zero हो जाएगा, F net equal to zero. Clear?
Yes sir.
अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझ लीजिए, यदि आप इसको और अच्छे से समझना चाहते हैं तो मैं आपको और ज़्यादा अच्छे से डिस्कस करता हूँ इसको। देखिए, जब आप कभी आ, सामान लेने जाते हैं, वेइंग पैन आपने देखा होगा, तो वेइंग पैन में जब आप सामान रखते हैं, इस तरीके से आप वेइंग पैन में सामान रखते हैं, यहाँ पे एक पैन ये होता है और एक पैन ये होता है। बोलिए यस कि नो?
हाँ सर।
क्लियर ना बेटा?
Yes sir yes sir.
हम्म, तो देखिए, जब इसका वेट बढ़ता है तो ये नीचे जाता है, जब इसका वेट बढ़ता है तो ये नीचे जाता है। जब दोनों पर आपने सेम थिंग रख दी होती है तो ये कहीं नीचे नहीं जाता। बताइए यस कि नो?
ये बिल्कुल फिक्स स्टेट पे आ जाता है।
हाँ सर।
आ जाता है कि नहीं आ जाता है?
बिल्कुल सर।
मतलब क्या कहेंगे, net moment equal to zero की स्टेट आपके पास आ जाती है। तो जितना मोमेंट आपका ये जनरेट करेगा with respect to centre of mass, suppose distance x one है, फोर्स कितना लग रहा है एफ वन, और पॉइंट क्या है आपके पास एम वन, तो मोमेंट कितना होता है बेटा? ओ मोमेंट मैंने शायद गलत लिखा दिया आपको, एफ इंटू एक्स लिखा दिया क्या थ्योरी में?
हाँ सर। हाँ सर।
हाँ बेटा उसको एम इंटू एक्स कर लो, गलती से मैंने एफ इंटू एक्स कर दिया। मोमेंट का फॉर्मूला बेटा F into X, M into X होता है, F into x तो टॉर्क होता है।
M into
एक बार फिर से लिख देता हूँ यहाँ पे, moment equal to M into X.
yes
Clear?
yes sir.
हाँ, तो ये जो मोमेंट जनरेट करेगा बेटा, देखो ये इसको नीचे की तरफ धक्का देगा, तो ये कौन सा मोमेंट जनरेट करेगा? एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट। बोले यस की नो?
Anti clockwise.
और ये इसको इधर की ओर लेके जाएगा, तो ये कौन सा मोमेंट जनरेट करेगा?
Yes
Clockwise moment. Clear?
clockwise moment. हाँ सर।
तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट वाले का मोमेंट कितना जनरेट होगा बेटा? मास m1 है, डिस्टेंस x1 है, m1 x1, और राइट वाले का कितना हो जाएगा?
Mass M one
m2 x2।
M two X two.
अगर आप सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में दोनों मोमेंट ले रहे हैं तो इन दोनों का सम ऑलवेज जीरो होता है। This is equals to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
So what I can, what can I say, m1 x1 equal to m2 x2।
X two.
Clear है कि नहीं क्लियर है?
Yes sir.
हाँ, तो ये कहलाती है moment theorem, m1 x1 equals to m2 x2, या सिंपली कहा जाए तो net moment about centre of mass equals to zero, यानी कि सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो नेट मोमेंट होगा बेटा वो जीरो होगा।
Is equal zero.
ठीक है ना?
Yes sir.
ओके, तो ये लाइन आप लिखिए, net moment of a particle, system of particle, system of particle about centre of mass equals to zero. Clear है बेटा?
Yes sir.
सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो नेट मोमेंट होगा वो क्या होगा? जीरो होगा। द एल्जेब्रिक सम ऑफ, देखो एल्जेब्रिक लिखा है, the algebraic sum of all the moment of masses of various particle of a system about its centre of mass equals to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
हाँ, मतलब वही sigma m into x equal to zero, m for mass, x is the distance, so sigma m x, m x को बोलते हैं मोमेंट, और सिग्मा कर दिया मतलब sum of all the moment. Done.
यस सर
ये जो आपको क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में किया था इसके पहले बेटा, वो एक्चुअली इसी मेथड से किया गया था। वो जो क्वेश्चन ये था, ये ये देखिए, ये जो क्वेश्चन था, हाँ ये इसी मेथड से था।
ओके हाँ सर हाँ सर।
देखिए ये सेंटर ऑफ मास था इसका, हमने सपोज कर लिया था ये सेंटर ऑफ मास है, तो सेंटर ऑफ मास है तो इसके अबाउट हाइड्रोजन का मोमेंट प्लस इसके अबाउट क्लोरीन का मोमेंट का सम कितना होगा, जीरो होगा।
यस सर
तो ये देख लीजिए भाई साहब, ये आपने इसका मोमेंट एक निकाला, अब ये तो अल्टीमेटली जीरो से मल्टीप्लाई हो ही गया, तो क्या बना देखो, पहला एम मास का मोमेंट बना और दूसरा इसका मोमेंट बना।
जी हाँ सर।
क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Clear कि not clear?
हाँ सर हाँ सर।
हाँ, तो दोनों के मोमेंट का सम कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब क्योंकि आपने यहाँ पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का माइनस प्लस का सेंस नहीं लिया, इसलिए क्वेश्चन ने खुद निगेटिव दे दिया आपको।
ज़ीरो हो जाएगा।
हाँ, समझ में आ गया?
यस सर
अगर यदि आपने माइनस यहाँ पे लिया होता तो आपका आंसर प्लस में आ जाता। यदि आप एक को एंटी क्लॉकवाइज लेते, एक को क्लॉकवाइज लेते, तो यदि आप दोनों को प्लस प्लस ले रहे हैं तो भी आपका आंसर आएगा, बट माइनस साइन दे करके आपको वार्न कर देगा। समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ सर।
अब वैसे ही देखिए आपके पास ये एम मास है और थोड़ी दूर पर आपके पास में कितना है, 35.5 एम मास है। अब यदि ये सेंटर ऑफ मास की पोजीशन है तो इसके अबाउट जब ये घूमेगा तो कुछ इस तरीके से जाएगा, तो कैसा मोमेंट जनरेट करेगा बेटा, एंटी क्लॉकवाइज
एंटी क्लॉकवाइज
करेगा कि नहीं करेगा?
हाँ सर।
और ये पॉइंट जब जो जाएगा तो कैसा मोमेंट जनरेट करेगा बेटा, क्लॉकवाइज मोमेंट करेगा कि नहीं करेगा?
क्लॉकवाइज करेगा क्लॉकवाइज हाँ सर हाँ
हाँ भाई, जैसे आप इस ये ये पॉइंट है, इसके अबाउट पकड़ के डंडे को झूल जाओ तो ऐसे नीचे चले जाओगे तो क्लॉकवाइज मोमेंट जनरेट करेगा और ये एंटी क्लॉकवाइज जनरेट करेगा।
यस
तो इसका मोमेंट अगर आप पॉजिटिव ले रहे हो तो इसका क्या लेना पड़ेगा, नेगेटिव। तो ये क्वेश्चन क्या हो जाता आपके पास दैट कंडीशन में, M one point two seven minus x, बीच में माइनस क्योंकि ये पॉजिटिव मोमेंट है और ये 35.5 एक्स।
नेगेटिव हाँ हाँ सर। समझ गया हाँ हाँ। Thirty five point five x
तो अब इस स्थिति में जो आपके पास x आता that is equal to zero point zero three seven automatically आ जाता and this is equal to zero, है ना।
yes sir.
तो अपने पास तो मतलब कहने का है कि ये देखिए यहाँ पे इसने कहा है कि negative sign indicates that the centre of mass lies at the left of the molecule.
हाँ।
हाँ, क्योंकि x पॉजिटिव होता है तो राइट में जाएगा और x नेगेटिव है मतलब कहाँ जाएगा बेटा, लेफ्ट में जाएगा। अपने आप आपको वो माइनस साइन खुद बता देगा।
लेफ़्ट में।
तो यदि आप प्लस भी ले रहे हैं तब भी आपका आंसर सही आएगा, और अगर आप माइनस लेके कर रहे हैं मतलब आपको पता है कि clockwise moment equal to anti clockwise moment. समझ गए?
Yes sir.
तो ये चीज़ की समझदारी अपने हमेशा अपने अंदर बना के चलिएगा। आप यदि प्लस ले रहे हैं मतलब आप फिर कौन सा आइडिया लगा रहे हैं, फिर आप लगा रहे हैं कि net moment equal to zero.
Zero. Yes sir.
हम्म, उस समय आप net moment equal to zero. और अगर आप माइनस लगा रहे हैं इसका मतलब आप ले रहे हैं कि anti clockwise moment equal to clockwise moment. ठीक है बेटा, गलत दोनों नहीं है, मगर आपको आगे पीछे की चीजें ध्यान में रखनी होंगी।
हाँ सर।
Any problem?
No sir.
तो ये क्वेश्चन को इन लोगों ने किससे किया बेटा? मोमेंट थ्योरम से कर दिया है। ठीक है,
Yes sir.
चलिए अगला टॉपिक है हमारा आज का, हमको किसी प्लेन ज्योमेट्रिकल लेंथ का एक हमारे पास रॉड है, उसका हमें सेंटर ऑफ मास निकालना है। जो जैसे हमें यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है, centre of mass of a uniform rod. तो हेडिंग बनाइए कॉपी में अपने अपने, centre of mass of a uniform rod. तो देखिए दोस्तों, हमारे पास ये क्वेश्चन है कि show that the centre of mass of a uniform rod of mass m and length L lies at the mid point of the rod. ठीक है, तो आपको शो करना है कि सेंटर ऑफ मास जो होता है एक रॉड का, वो कहाँ पे लाई करता है, सेंटर पे रॉड के लाई करता है। चलिए देखिए कैसे करते हैं, इससे अप्रोच आ जाएगी। जो आपको मैं फॉर्मूला याद करने को बोल रहा था, कौन सा फॉर्मूला मैं आपको याद करने को बोल रहा था, ये वाला, X centre of mass equals to, X centre of mass equals to integration of X D M by capital M. अब आपको ये समझ में भी आ जाएगा कि मैं ये क्यों बोलता हूँ। ये सेंटर ऑफ मास की एक्सपोजिशन है, इस आर्टिकल से आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए सॉल्व करते हैं इसको। हमारे पास क्या है बेटा, हमारे पास एक यूनिफॉर्म रॉड है। यूनिफॉर्म रॉड का मतलब ऐसी रॉड है जिसका कंपोजिशन बिल्कुल बराबर है, जैसी पतली इधर है लेफ्ट में वैसी राइट में, बिल्कुल एक जैसी दिखने वाली मेरे पास ये रॉड है। इस रॉड की लेंथ एल है। अब यदि मैं किसी बच्चे से भी पूछूँ कि बेटा ये बता एल लेंथ की रॉड का सेंटर ऑफ मास कहाँ पे लाई करेगा, तो बता देगा सर बहुत सिंपल है, आपका सेंटर ऑफ मास होगा एल बाई टू। बट हम यहाँ पे बताने नहीं आए हैं, हम सिखाने आए हैं, सीखने आए हैं कि एल बाई टू ज्योमेट्रिकली हम कैसे दिखा सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास यहाँ पे होगा। चलिए देखते हैं कैसे सिखाएँगे।
तो हमारे पास हमने कंसीडर किया एक रॉड है, इस पॉइंट को हम ओ मान लेते हैं या इसकी पोजीशन को हम x equal to zero लेते हैं और ये जो एंड पोजीशन है ये x equal to L लेते हैं। देखिए यहाँ पर मास का कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है, कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन है। तो ये मास के कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन का केस है, डिस्ट्रीब्यूशन का केस है। तो अब आप यहाँ पे ये फॉर्मूला नहीं लगा सकते हैं कि x centre of mass equal to M one X one plus M two X two. क्यों? क्योंकि कोई गिने चुने पार्टिकल नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे तो अरबों खरबों करोड़ों पार्टिकल होंगे, लगाते लगाते जान निकल जाएगी। कहाँ कितने पार्टिकल निकालोगे तुम? तो ये डिस्क्रीट के लिए फॉर्मूला लगता है जहाँ गिने चुने पार्टिकल रहते हैं, बट यहाँ पर हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते। बोलो क्लियर है बेटा? टोटल लेंथ एल है बेटा सिस्टम की। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या लेते हैं बेटा, हम यहाँ पे एक छोटा सा डिफरेंशियल लेंथ ले लेते हैं। इस पूरे सिस्टम की एक छोटी सी डिफरेंशियल लेंथ ले लेते हैं और इसकी लेंथ मान लेता हूं मैं dx। तो consider a small element, a small mass element. So we are going to consider a small mass element of length dx, of length dx। तो बेटा मैंने एक छोटी सी लेंथ dx length की मैंने एक लेंथ कंसीडर कर दी है, this having the length dx, और dx length का मास है छोटा सा dm। Okay बेटा, बोलो यस और नो। तो dx length का कुछ ना कुछ तो मास होगा, छोटी सी लेंथ है तो छोटा सा मास मैंने मान लिया कितना, dm। तो जब dx length का मास dm है तो यूनिट लेंथ का मास कितना होगा बेटा, dm by dx। जब dx length का मास dm है तो यूनिट लेंथ का मास कितना होगा, dm by dx। Clear? Unit length का मास होगा dm by dx। एक चीज तो ये है, ठीक है। अब एक चीज ये देखिए कि हमारे पास टोटल लेंथ कितनी है, L। L length का मास कितना है, कैपिटल M। L length का मास हमारे पास में है कैपिटल M। तो यूनिट लेंथ का मास कितना होगा, M by L। बोलिए यस कि नो?
तो हमारे पास में यूनिट लेंथ का मास होगा एम बाई एल, तो dx length का मास कितना होगा? dx length का मास होगा m by L times of dx। Clear की नॉट क्लियर? हाँ, dx length का मास कितना होगा? M by L times dx। Okay, ये हमारे पास किसका मास आ चुका है बेटा? स्मॉल लेंथ का मास आ चुका है। और डी एक्स लेंथ के मास को ही हम क्या बोलते हैं बेटा? डीएम बोलते हैं। dx length के मास को ही क्या बोलते हैं बेटा हम? डीएम बोलते हैं। बोलते हैं कि नहीं बोलते बोलो? अभी तो मैंने आपको पढ़ाया कि dx length का मास कितना है? डीएम। तो dx length के मास को ही क्या बोलते हैं? डीएम। तो जो डीएम होगा बेटा यही तो होगा, m upon L dx होगा कि नहीं होगा बोलो? फिर से बताऊं क्या ये चीजें? ठीक है ना, एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं। देखिए क्या क्या किया हमने। हमने छोटा सा लेंथ ले लिया dx, और dx length का मास हमने क्या मान लिया? dm। dx length का मास हमने dm मान लिया। अब दूसरे तरीके से देखा तो हमारे पास टोटल लेंथ L है, L length का मास m है, तो यूनिट लेंथ का मास कितना हो गया? M upon L। तो dx length का मास कितना हो गया? M upon L dx। और dx length के ही मास को क्या बोलते हैं? dm। तो dm is equals to आ गया m by L dx। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? यस कि नो? ओके, अब देखिए हमें निकालना है एक्स सेंटर ऑफ मास। तो आपको पता है एक्स सेंटर ऑफ मास क्या होता है। By formula x centre mass आपको बताया गया है कि x centre of mass equals to होता है one upon total mass x D M. So x centre of mass equals to होता है one by total mass m, okay, और यहाँ पे एक्स और यहाँ पे डी एम। बोलो ये होता है ना, यही सीखा है ना आपको? हाँ, one by M x D M, ठीक ना। एक्स वेरिएबल है, मास के अकॉर्डिंगली बदलता जाएगा। तो x centre of mass equals to one by capital M, और यहाँ पे एक्स की जगह एक्स है, और डी, ये देखिए डी एम की जगह क्या पुट कर दूंगा मैं, कैपिटल एम अपॉन एल और डी एक्स। क्लियर कि नॉट क्लियर बेटा?
चलिए एम से एम क्या हो गया बेटा? कैंसिल हो गया। तो यहाँ बाहर कितना आ जाएगा? वन बाई एल आ जाएगा और अंदर कितना आ जाएगा? एक्स डी एक्स आ जाएगा। अब आपको लिमिट भी लगानी पड़ेगी कि आपके मास का वेरिएशन कहाँ से कहाँ हो रहा है। तो आपने जब ये लेंथ डी एक्स मानी है बेटा, तो डी एक्स का वेरिएशन कहाँ से कहाँ तक होगा? स्टार्टिंग एक्स की वैल्यू ज़ीरो होगी कि नहीं होगी बताइए? और फाइनल जब चलते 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 एक्स जब एंड पे पहुंचेगा तो क्या एक्स की वैल्यू एल हो चुकी होगी? नहीं होगी क्या बच्चों? बिल्कुल होगी। एक्स की वैल्यू ज़ीरो से लेके एल तक हो चुकी होगी। क्यों बेटा, होगी कि नहीं होगी बोलो? तो x की वैल्यू ज़ीरो से लेके एल सेट हो गई। अब आइए इंटीग्रेट करते हैं। तो वन अपॉन एल, एक्स का इंटीग्रेशन आप सब लोग जानते हैं क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one, तो फिलहाल पावर वन है, तो x की power two upon two, limit zero से लेके एल, तो one by L, upper limit बेटा एल स्क्वायर बाई टू, एक एल से एक एल कैंसिल, भाई साहब आंसर कितना हो गया, एल बाई टू। क्लियर है? तो ये आपका आ गया एल बाई टू। तो आपका सेंटर ऑफ मास की पोजीशन क्या हो गई बेटा, एल बाई टू। और यही आपको प्रूव करना था कि शो करिए कि सेंटर ऑफ मास जो होता है एल बाई टू डिस्टेंस पे होता है। ठीक है बेटा, चलिए तो देख लीजिए इसको अच्छे से नोट कर लीजिए, बहुत ही प्यारा डेरिवेशन है ये, ठीक है ना। हम्म, एल बाई टू डिस्टेंस पे इसका सेंटर ऑफ मास हमको मिलेगा। यस, कोई दिक्कत हो तो बताइए प्लीज बच्चों। तो देखिए बच्चों, लास्ट क्लास में हमने टेबल 6.1 तक आपको बता दिया था कि कुछ रेगुलर बॉडीज होती हैं, उनके सेंटर ऑफ मास कहाँ कहाँ लाई करते हैं। तो मैंने बताया था जो सेंटर ऑफ मास होते हैं ज्योमेट्रिकल सेंटर पे लाई करते हैं, और ये इनके ज्योमेट्रिकल सेंटर हैं, कल मैंने बता दिए थे। इसमें सबसे ज़्यादा जो खतरनाक है वो राइट सर्कुलर कोन का है, वो याद नहीं रहता बच्चों आप लोग को, तो याद रखिएगा कि कोन का जो सेंट्रॉइड होता है, कोन का जो सेंटर ऑफ मास होता है वो बेटा अगर टोटल हाइट एच है तो ग्राउंड से एच बाई फोर हाइट पे हुआ करता है इसका centre of mass. Okay done. चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अगला टॉपिक है अपना rotational motion of a rigid body. एक रिजिड बॉडी है उसका आप rotational motion परफॉर्म कराने जा रहे हैं, तो आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। ये देखिए आपके सामने एक रिजिड बॉडी है। वैसे तो ये पैरागॉन की चप्पल दिख रही है आपको कि एक चप्पल मूव कर रही है, तो ये थ्री डायमेंशनल एक्सिस में एक आपके पास में रिजिड बॉडी है, ठीक है ना। मैं इसको अपने कंसेप्ट से समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए आपके पास में कोई पत्थर है, पत्थर मतलब रिजिड बॉडी, और आपने इसको एक, इसमें बीच में से कहीं से भी, कोई बीच में जरूरी नहीं है, इसमें से एक एक्सिस जान दिया है, उसको खोद करके उसके अंदर सुराख बना के आपने उसके अंदर एक एक्सिस जान दिया है और आप उसको इस एक्सिस के अबाउट घुमा रहे हैं, omega. What is omega? Angular velocity. जो ओमेगा अपने एक्सिस के अबाउट घूम रहा है तो omega is called angular velocity. Angular velocity इसकी ओमेगा है, ठीक है ना। अब इसकी जगह कुछ भी हो सकता है, लोहे का बॉल हो सकता है, एक शीट हो सकती है, कुछ भी ले सकते हैं आप, बस आपको इसकी मोशन को फील करना है। तो देखिए बेटा, ये एक कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से ये पत्थर घूमेगा, ये बल्क बॉडी, ये रिजिड बॉडी आपके पास में घूमेगी, ठीक है। अब ये समझिए कि इसके अलग-अलग पार्टिकल हैं। सपोज ये पार्टिकल m1 है जिसकी डिस्टेंस r1 है, तो जब ये पत्थर घूम रहा होगा तो बेटा जो r1 radius है, r1 distance पर पार्टिकल है, ये पूरा रोटेशन होने पर कुछ इस तरीके का अपना पाथ बनाएगा। दूसरा पार्टिकल m2 जो यहाँ पे है वो खुद अपना सर्कल, एक बड़ा वाला सर्कल जनरेट करेगा, ठीक इसी तरीके से जैसे ये आप हैं और आप हाथ फैला के, कुछ ज़्यादा बड़े हाथ हो गए, ये तो कानून से भी लंबे हो गए, तो ये बेटा हमने हाथ फैला के इनको कहा कि भाई साहब चलो घूमो, तो ये इस तरीके से शौर बाबू, इस तरीके से बेटा आप घूमने लगोगे, घूमर डांस, और यहाँ पर आपका एक आर रेडियस का सर्कल बन जाएगा। बोलो बन जाएगा कि नहीं बनेगा? आपके शोल्डर या कोहनी जो थोड़ी कम डिस्टेंस पे है उसका एक अलग सर्कल बनेगा। मतलब सबकी एंगुलर वेलोसिटी तो सेम है, सारे बॉडी के पार्ट सेम टाइम में सेम एंगल कवर कर रहे हैं, मतलब d theta by d t equals to omega सबका ही कांस्टेंट है, ओमेगा सबका फिक्स है। मगर बेटा रेडियस अलग-अलग है, सबकी रेडियस अलग-अलग है, और आपको पता है कि v equals to क्या होता है, आर ओमेगा. तो रेडियस बढ़ने के कारण वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, वेलोसिटी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो जो बॉडी के पॉइंट का रेडियस सबसे ज्यादा होगा उसकी लीनियर वेलोसिटी, v मतलब लीनियर वेलोसिटी, v मतलब लीनियर वेलोसिटी उतनी ही ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि v equals to r omega. ठीक है बेटा।
Yes, so v equals to R omega. तो ओमेगा सबका फिक्स है, बट रेडियस के कारण आपकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी। इसको ऐसे समझो बेटा, एक ये एक एक्सल है और एक एक्सल से एक लंबी सी बड़ी सी मोटी सी रॉड कनेक्टेड है। अब आप देखो बेटा, ये जो रॉड है ये ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है, मतलब ये पार्टिकल, ये पार्टिकल, इसके ऊपर चाहे जितने भी पार्टिकल आप बिठा दो बेटा, जितने भी पार्टिकल बिठा दो, थोड़ी देर के बाद बेटा ये रॉड ऐसी हो जाएगी। बोलो बेटा, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? घूम करके ये ऐसी चलेगी घूम करके। बेटा ये जो पॉइंट है ये यहाँ पे पहुँच जाएगा, ये पॉइंट यहाँ पे पहुँच जाएगा, ये पॉइंट यहाँ पे पहुँच जाएगा और लास्ट वाला पॉइंट बेटा यहाँ पे पहुँच जाएगा। और सबके जो एंगल ट्रेवल होंगे वो सेम होंगे, थीटा, इसको आप डेल्टा थीटा मान लो, ठीक है ना। इसके सबके एंगल बेटा क्या होंगे, सेम होंगे। तो मेरा कहना है कि हर पार्ट की एंगुलर वेलोसिटी कितनी होगी, ओमेगा ही होगी। बट, बट बेटा ये बताओ, क्या सबकी लीनियर वेलोसिटी सेम होगी? आप यदि चांटा मारना चाहते हो किसी को तो आप उसके गाल को दूर रखेंगे तो चांटा का असर जोरदार होगा। बोलिए ऐसा नो। और आपने चांटा मारने के लिए हाथ खींचा और वो सामने वाला आपके मुँह तक चढ़ाया, बिल्कुल आपके मुँह के पास आ गया, तो बताइए उसके गालों पे उतना जोर चांटा लग पाएगा? नहीं लग पाएगा। पता चले आपकी आर्म लग जाए। क्यों? क्योंकि बेटा रेडियस बढ़ती जाएगी तो इस पॉइंट की वेलोसिटी we one, इसकी we to, इसकी we three, तो सबसे ज्यादा किसकी वेलोसिटी होगी? वी की, वी वन की होगी, because V one equals to R one omega और रेडियस सबसे बड़ी है आर वन की। यदि मैं यहाँ तक की इसकी रेडियस आर वन ले लूँ यहाँ तक की, तो ये है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि बेटा जब कोई rigid body rotational motion perform करती है तो बेटा हर एक पॉइंट की एंगुलर वेलोसिटी तो सेम होती है, क्योंकि पूरा का पूरा बॉडी सेम ओमेगा के साथ घूमती है, मगर बेटा वेलोसिटी सबकी क्या होती है, अलग-अलग होती हैं। हम्म। जी हाँ, वेलोसिटी सबकी अलग-अलग होती है। तो देखिए यहाँ पर इसी बात को लिखा गया है, a body said to possess rotational motion. ये देखिए यहाँ पे ये बॉडी घूम रही है इस तरीके से, और ये पॉइंट पी है, ये पॉइंट पी चलते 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 यहाँ पे आ चुका है, ठीक है ना। कितना एंगल ट्रेवल करके, थीटा एंगल ट्रेवल करके। So you can say omega equal to delta theta upon delta T, ठीक है। Now rotational motion, if all particle move along the circle in parallel plane. हाँ, सारे जितने भी आपके rotational motion में सर्कुलर पाथ बनेंगे पार्टिकल के, सबके सब पैरेलल प्लेन में बनेंगे। देख लो इसका सर्कुलर पाथ ये बनेगा, इस वाले का सर्कुलर पाथ ये बनेगा, ये वाला मान लो कोई पॉइंट है तो इसका सर्कुलर पाथ भी बहुत बड़ा बनेगा, मगर सारे सर्कुलर पाथ आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं? प्लेन दिखाई दे रहे हैं। दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं बेटा? मतलब कोई छोटा सर्किल बनेगा, कोई बड़ा सर्किल बनेगा, बट सारे के सारे एक ही प्लेन में होंगे। Yes, in the same plane. The center of these circle lie on a fixed perpendicular to the parallel plane is called axis of the rotation. और इन सभी प्लेन्स का जो सेंटर होगा वो ही एक्सिस ऑफ रोटेशन कहलाएगा। जैसे डायग्राम में आप देखिए, ये जो सभी प्लेन का जो सेंटर है ये मेरी ऑरेंज कलर की लाइन जा रही है, और ये तीनों के तीनों क्या जितने भी होंगे सबके परपेंडिकुलर होगा जिसके about. So this is called axis of rotation. Clear है? This is called axis of rotation. Okay, so हम यहाँ पे थे। The radius vector of all particle of a rigid sweep out the same angle. हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि हर पार्टिकल की एंगुलर वेलोसिटी सेम है। Radius vector of all the particle, अभी मैंने आपको पार्टिकल बना के दिखाया था कि चाहे कोई भी पार्टिकल हो, चाहे पहला हो या दूसरा हो या तीसरा हो, सबका एंगल सेम होगा क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी सेम है। Okay, they sweep the same angle, sweep the same angle theta in time t about the axis of rotation. So all the particle have the same angular velocity omega equal to theta by t, which is also called angular velocity of the body. Clear बेटा? इसको हम बॉडी की एंगुलर वेलोसिटी बोलते हैं। क्लियर बेटा? श्योर? चलिए अब वही डेरिवेशन आपको याद होंगे जब हमने फर्स्ट चैप्टर में आपको कराया था, बिल्कुल उसी तरीके से ये डेरिवेशंस आपके पास आने वाले हैं, ठीक है ना। यहाँ पे बस चेंज हो जाना है, जैसे कि हम वहाँ पे कुछ याद दिलाते हैं आपको, जब हमने फर्स्ट डेरिवेशन आपको किया था तो मैंने बताया था, देखिए वहाँ पे चल रहा था लीनियर, यहाँ पे सब कुछ चलेगा क्या, एंगुलर। ये देखिए ये बॉडी है, मान लीजिए स्टार्टिंग एंगुलर वेलोसिटी इसको कितनी दी गई, ओमेगा नॉट। सो बेटा ओमेगा नॉट कहलाती है यहाँ पे इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी। क्लियर बेटा?
हाँ, initial angular velocity omega naught, जैसे वहाँ पे u कहलाती थी, u is initial velocity and v is final velocity. यहाँ पे ओमेगा क्या कहलाएगी बेटा? फाइनल एंगुलर वेलोसिटी। मतलब आपने इसको ओमेगा नॉट से शुरू किया, फिर आपने इसको धक्का मारना शुरू किया। फॉर एग्जाम्पल एक पार्क में गए आप और एक पार्क में आपने देखा होगा वो टोकरी वाला झूला जिसमें बच्चे बैठते हैं, आजकल डक लगा दिया जाता है, ये देखिए ऐसे रहता है ना। तो क्या करते हैं आप यहाँ पे खड़े हो जाते हैं और एक बार इसको पहले धक्का मारते हैं, इनिशियल वेलोसिटी ओमेगा जीरो। तो याद रखिएगा क्योंकि यहाँ पे रोटेट होता है तो आप जो वेलोसिटी देते हैं that is angular velocity omega zero. फिर आप क्या करते हैं, जैसे ही अगली बार घूम के आता है आप इसको एक और झपटा मारते हैं, मतलब आप एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर देते हैं और एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करने से इसकी एक फाइनल वेलोसिटी बन जाती है omega. And what is alpha? Alpha is angular acceleration. Clear बेटा? And time T, time T जो टोटल टाइम टी लगता है उसमें आपने ये परफॉर्म कर दिया। तो देखिए किस तरीके से डेरिवेशन होगा, हम जानते हैं इस डेरिवेशन को कैसे करेंगे। ये देखिए, you know that alpha, वहाँ पे क्या होता था, a equals to d v by d t, याद आया बेटा? So alpha is equals to d omega by d t, rate of change of angular velocity, alpha equal to d omega by d t. Now alpha d t ले लीजिए, यहाँ चला जाएगा, डी ओमेगा अकेला बच जाएगा। So d omega is equals to alpha d t, integrating both the side, d omega का यहाँ हो जाएगा, अल्फा डी टी का यहाँ हो जाएगा। ओमेगा की वैल्यू कहाँ से कहाँ चेंज होगी? Initial angular velocity omega zero, final angular velocity omega, time की वैल्यू जीरो से लेकर के टी तक चेंज होगी। बोलिए बच्चों, यहाँ तक क्लियर है सभी को एकदम? सो बेटा ओमेगा की लिमिट पुट कर दीजिए, upper minus lower, and here alpha upper minus lower, बिल्कुल। तो omega equal to omega zero plus alpha t. कुछ याद आ रहा आपको? V equal to U plus A T. बस वहाँ, वहाँ क्या था इसका लीनियर मोशन, और यहाँ पे इसका रोटेशनल इक्विवेलेंट बन चुका है। क्लियर बेटा? बिल्कुल सेम प्रोसीजर एकदम जैसे वहाँ पे हम करते थे, जैसे इस डेरिवेशन को हमने किया था वहाँ पे D S, v equal to D S by D T, second equation, तो v d t is equals to D S, फिर इसके बाद इसको इंटीग्रेट कर दिया था v equal to U plus A T रख के। तो सिमिलरली बिल्कुल ऐसे ही बेटा इसमें सेकेंड डेरिवेशन आपको डिराइव करना है, आप बड़े आराम से इसको डिराइव कर सकते हैं। और थर्ड इक्वेशन आप यहाँ पे, ये थर्ड इक्वेशन आपका डिराइव हो जाएगा। क्लियर?
तो हमारे पास तीन इक्वेशन हम डिराइव करने वाले हैं। याद कीजिए लीनियर इक्वेशन में हम पढ़ते थे तो हमने तीन इक्वेशन डिराइव किए थे, v equal to U plus A T, और इसको हमने क्या बोलते थे हम इसको, इस डेरिवेशन मेथड को हम क्या बोलते थे, कैलकुलस मेथड। कैलकुलस मेथड से डिराइव करना, बिल्कुल वही हम यहाँ करेंगे। ए, दूसरा क्या किया था हमने, s equal to U T plus half A T square and v square equal to U square plus two S. तो ये सारी किससे किसके थे वहां पे, ये थे लीनियर मोशन के। और लीनियर मोशन के प्लेस पर अब हम कौन सा मोशन पढ़ रहे हैं बेटा यहाँ पे, rotational motion. तो जो rotational motion में हमारे जो इक्वेशंस बन रहे हैं, that is omega equal to omega naught plus alpha T. Omega हो जाएगा final velocity, initial angular velocity, और एक ही जगह अल्फा यूज होता है। यहाँ पे बेटा लीनियर मोशन था, यहाँ पे कौन सा मोशन था, लीनियर मोशन, इसको रेक्टिलिनियर मोशन भी बोलते हैं। और यहाँ पे एस है डिस्प्लेसमेंट, लीनियर डिस्प्लेसमेंट, यहाँ पे angular displacement theta equal to omega naught T plus half alpha T square, and last omega square equal to omega naught square plus two alpha S की जगह थीटा, सॉरी फिर से लिख देता हूँ इसको, गंदा हो गया। Omega square equal to omega naught square plus two alpha theta. Clear बेटा, क्लियर है? तो ये तीनों डेरिवेशन हम बना सकते हैं बेटा, है ना। Omega square minus omega naught square equal to two alpha theta. इन चीज़ों का यूज करके बेटा हम तीनों इक्वेशन बना सकते हैं, equation number one, equation number two, equation number three. Clear? चलिए, तो आप इन तीनों इक्वेशन को जल्दी से मुझे बना करके अच्छे से सभी बच्चे मुझे भेजेंगे, इसका फोटो भेजिए करके इसको मैं चेक करता हूँ। तो देखिए श्योर, यहाँ पे इस डेरिवेशन के साथ ही हमारा टॉपिक सिलेबस का rigid body rotation and equation of rotational motion हमारे यहाँ पे खत्म हो जाएगा, है ना। तो रिजिड बॉडी का रोटेशन का जो इक्वेशन बनते हैं वो यही rotational motion के जो इक्वेशन कहलाते हैं वो यही कहलाते हैं। डन।